हाई अब्रिवन आइम सविते शर्मा वेलकम अगेंग तो सवितास टीटोरियल्स आई होप आप लोग टी सी वन की कंप्लीट थ्यारी की वीडियो देख चुके होंगे तो टी सी टू में अब फर्दर हम लोग मूव उन करते हैं और टी सी टू की Exam की Complete Preparation इस वीडियो में हम करेंगे सभी Questions more important questions लिए हैं इसमें मैंने और सातमें उनके answers भी 82 कि चैक करेंगे सभी Questions देखेंगे और सिफ वीडियो स्टर्ट करने से पले request करेंगे कि Please इतना भी वीडियो होगा पूरा complete देखे, जब आप पूरा वीडियो देखेंगे तभी वीडियो बूस्ट होगा, otherwise वीडियो की रीच नहीं पहुंचेगी, तो प्लीज वीडियो उसको पूरा देखे, स्टार्ट करेंगे, सभी important questions देखेंगे, साथ में उनके answers, ठीके, देखे, DC2 में जो आपका question है, स पूछा गया है, यह question, और संतुली ताहार में इसका वर्णन, इसकी संकल्पना, अपनी उत्तर की पूष्टि के लिए उधारण दीजिए, तो संतुली ताहार में आप उचित मातरा में, और समानुपात में, जो भी खादे-पतार आप खाते हैं, पोशक टक्तों जिससे हम प्राप्त होते हैं, उसी को हम संतुली ताहार कहते हैं, मतलब उचित मातरा और समानुपात में, सभी खादिय पतार सभी वर्णों से शामिल किया जाते हैं, तो उसी को हम संतुली ताहार कहते हैं, ठीके, इस तरह से आपने इसका थोड़ा सा डिफाइन करना, इसको अर्थ देना और उसके बाद संतुलित अहार को आपने बताना कि इसमें कौन कौन सी क्वाले कीज होती है, सारे पोशक्ततों होते हैं, खादेपदार्त सभी शामिल होते हैं, इसमें अतिरिक्त पोशक्ततों की मात्रा भी होती है, ठीक है, जिसे कि जब कभी कमी पड़े बोजन अपर आप खाया हो, मानलों, ट्रैवल कर रहे हो, अस्वस्त हो, तो फिर वो जो अतिरिक्त मात्रा है, वो उस पोशक की कमी को पूरा करता है, इस तरह से आपने इसके सभी आप चेक कर सकते हैं, कि आपने सभी देने हैं, ठीक है, सभी कोश्चन्स इंक्लिउट की हैं, सिले मैं आ और आप यहां से पूरा देख सकते हैं, कि इस तरह से आप इसको लिखेंगे, ठीक है, संतुलित भोजिन के कुछ उधारन पूछा है, संतुलित भोजिन के उधारन बिसी बेला भात, आप बता सकते हो, यह साउथ इंडियन वेंजन है, और एक तरह से इसमें सभी पोश्च संतुलित अहार है, इसके अलावा इडली और सांबर, इडली और सांबर जो साउथ इंडियन इडिश है, इसमें भी कंप्लेट बढ़िया सा एक्जांपल मिलता है, इसमें सभी के सभी कोश्च कत्वस शामिल हो जाते हैं, निसकर्ष में आप दे सकते हैं, इस तरह से आपक 15 marks का question बन जाता है, 15 marks के question में पूछ जाते हैं, या फिर 10 marks, most of the time 10 marks के question में आता है, ठीक है, second question आपका है, वे कौन से पोशक तत्व है, जिनकी जरूरते गर्वावस्ता के दुरान बढ़ जाती है, पर ते एक पोशक तत्व की बड़ी भी जरूरतों का विशस्ट कारन बता करता है, so question को आपको किसी भी तरह से गुमाया गया हो, अगर आपने question को नंगसी topic को समझाया है, तो आप लिख सकते हैं, यह देखिए किस तरह से आप इसको लिख सकते हैं, कौन-कौन से पोशक तत्व है, इनकी आवशकता गर्वावस्ता में बढ़ जाती है, ठीक है, एक है, विटामिन B समू के इसकी आवशकता बहुत जादा बढ़ जाती है, इसका कारण है, इसका कारण महिला के शरीर में अधिक उर्जा की आवशकता होती है, फॉलिक अमलो की आवशकता बढ़ जाती है, इस तरह से आपने पूरा यह question बताना है, ठीक है, यह next question आपका आता है कि घर्वावस्ता के दोरान होने वाली कौन समस्या कौन तरहा है समानी जैसे आम समस्या जे होती है, सॉबर परिशानी होती है, रदेदा होता है, पिट में दर्ध, स्वीथ शेराय, टंगों में एंटः सांस फोलना, श्मदिन का देज धरकन कों कहते हैं, बवह सीर है्, आपने इसको explain करना है मैंने यहां पसे हैडिंग्स define किये ठीक है बहुत easy है इनको आप define कीजिएगा इस तरह से ठीक है next question आएक आपका करवबस्ता के दुरान पर्मुख विसंगती है कौन-कौन सी है विसंगती है मतलब जो खास विमारिया होती है जिके अती रख्चा तो रता है एनीमिया की प्रॉब्लम आ सकती है खुन की कमी जिसको कहते हैं जिके इस तरह से आपने इनको बताना है कोपोशन शब्त से काच सपर्षण कीजिए इसके दोनों रुपों का वण्नन कीजिए परते गरूप का एग उधारण भी दे लिए कोपोशन का पहले आपने बताना है की अल्प पोशन आती पोशन दोनों ही कोपोशन में आता है अल्पोर्शन का ताथ पर यह आपने explain करना एक या एक स्याधिक पोर्शन थतों कि कभी हो गई तो अल्पोर्शन हो गया, अती पोर्शन में एक या एक स्याधिक पोर्शन थतों कि अती रिखता अल्पोर्शन कहलाती है, अती पोर्शन इस तरह से आपने इनको लिखना है ठीक है ये तिसरा कोशन आगे वे कोशन काफी बारे पूछ जाता है सुभा दुफेर वाला भी लताना है ता दुफेर से पहले वाला भी बताना है बेंजन सुच परते हैं बेंजन की प्रिवक समागरियां और समागरियां में प्रिवक्त होने वाले पोश्ण कत्व भी बताईए तेके इस तरह से आपने इस कोश्ण को करना है देखिए इसमें मैंने पूरा बताया तो फेर की टाइम के कौन सा वोजन लेना चाहिए और उसमें कौन सी समागरिया प्रिवक्त होगी इसके अलावा उनसे क्या-क्या मिलेगा संतुलित अहार से क्या विपराई डिफरेंट कोश्ण है इसमें उसके मतलब संतुलित अहार की योजन को परभावित करने वाले कारक है वो बताने परमुक कारक कौन कौन से है इसमें बहुत सारे कारक है आपकी आवरिती और प्रदित्री आहार आवरिती किस तरह की है ठीक है किसे पंजाब में लगसा बोजन चलेगा साउथ में लगसा आर्थी का धार उसका चलेगा अमीर अलग इस多ら से आपने कारग बताने निम्लीखिक पोशुक की लखशन और प्रतीग विसंग्यति के रोग ताम की तरीकों का विमारे ऐलेगा विमारे शुरी आपनेDha रख के रखना है इसमें रोगताम के तरीके भी प्ताने और Kira That existuard successfully रोग थाम कैसे की जाएगी पर लगग्रा प्रोटीन उर्जा कुपोशन बैरी बैरी यह आपने ज़रूर पढ़ना है बहुत इंपोर्टन्ट है यह गर्बवस्ता के तुरहन होने वाले पांच प्रूपी संगतियों की लक्षिन यह सारे डिफाइन भी कियें देख्यों है next question वे इसको define भी पूरा का पूरा कर दिया है ठीक है बच्चा मरासमग स्रोक से पीडित है इसका पता आप कैसे लगाएंगे क्वाश्य two वीमारिया इसमें यह बता दिया है मैंने ठीक है इसको explain भी कर दिया है इस तरह से आप बिमा कि यह पढ़के रखें अब यह गर्ववस्ता के दुरान फर्व देखवाल की आवरिशक्टा या फिर उसकी ज़रुरत की चर्चा कीजिए मतलब गर्ववस्ता होती तो पुर्व देखवाल क्या क्या की जा सकती, श्रुक्षित मात्रोत उनुजित करना इसके लेटी का परण किया तो अगरववस्ता के दुरान उत्पन होने वाले लक्षन देखने है न। गर्ववस्ता के दौरान पोश्टिक भोजन कारे भार विश्राम वो नींद व्यक्तिकत साफ सफाइटी ककन बीमारी सब कुछ आएगा इसके अंदर पर सब की त्यारी निशकर्ष शाररीक अपंगता के सिक्षा पर पढ़ने वाले प्रभाओं की चर्चा कीजिए शाररीक अ पूशकता हो कि अतिरिक्त परस्ताविद दैनिक मातरा बताये स्थान पान कराने वाली महिला के लिए एक दिन की वेंजंस ओची भी बनाई ऋत परस्ताविद दैनिक मातरा किया है यह है इसे नौर्मल आडमी को 600 कल बानिक क्यालोर्य उर्जा जाहिए तो तन्काल-फाल और इसमें हमने पूरा पताया है किस तरह से बस्तावित ये हमने वेंजन सोची भी बना के दी है इसके बाद आपने खाद्यवर्ग कौन-कौन से हैं इस पर भी कोशन पूछा जाता है संतुरी तहार योजना बनाते समय इनका कैसे उपयोग किया सकता है तो डिफ्रेंट अनुविक्षन कैसे किया जा सकता है सेमी कोशन डिफ्रेंट तरीके से पूछ गया है तो इस आप देख लिए इस तरह से बनाया जाए गई ठीक है पूरा पढ़ें आप इसको और आप बुक से भी पढ़ सकते हैं ठीक है आपको डिटेल में पढ़ना है तो आप बुक से भ लित अखार इन पर बेस्ट आज़ता है कोशन टीक है तो इस तरह से आपने इसमें लखना है सिच्वों के लिए उप्युक्त मूल, मिश्रन और बहु, मिश्रन पर टीक का एक एक उधारन दीजीए मिश्रन क्या है यह भी बताना है पर टीक उधारन भी दे रेने हैं ओर फॉर मार्क्स कोश्टिन पौश्यद में इन वाले कोशिद पूची जाते हैं कार्वोज का प्रोटीन को अन्यकारियों के लिए मुझ दॉत रखने जीवोचित कहलता है जीवनस्तर के सॉम्चक पॉष्टर्टों की परस्तावित्वर्ट्ट कंतर हैं कोशन्स रखे हैं मैंने important five marks में जो पूछी जाते हैं इनकी answer आपने खुद बनाना है विर्दी जाट क्या होता है ISTS द्वारा परदान की जाने वाली सिवा very important question यह वाला ठीक है complete त्यारी हो रही है आपकी देखिए वीडियो को पूरा देखे और वीडियो को प्लीज शेयर भी कीजिए सब्सक्राइब कीजिए जब पूरा आपको मैंने इसमें questions दिखाएं अब two marks वाले questions देखिए two marks वाले questions बताएं मैंने कौन-कौन से पूच जाते पूच नात्मक्स दर पूच जा सकता है योग वाही था इसमें पांच questions दिए होंगे two marks के 10 marks का question बन जाता है इनको थो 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 रडिफाइन करना होता है पूच नात्मक्स दर ठीक है इस तरह से इस तरह के question देखिए तो I hope आपने सारा देखिए होंगे सभी question उसको मैंने briefly बताया भी आपको explanation दिए I hope video useful informative रहा हो share and subscribe जरू किए प्लीज थैंक यू